हेलो गाइज आप सबका एक वार फिर से मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको केसर वाले दूद पीने के फाइदे बताने जा रहा हूँ अगर हम केसर वाला दूद पीते है तो इसके हमारे श्रीर को एक नहीं बलकी अनेक फाइदे मिलते है इनी फाइदों के उपर आज की इस वीडियो में बात करेंगे आप वीडियो में अंतक बने रहे वीडियो काफी नॉलिजफुल है चैनल पर नए है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें आएए वीडियो को शुरू करते है दोस्तो केसर में कई औश्री गुण पाये जाते हैं केसर में केल्शियम, आईरन, विटामिन C, फासफोरस, विटामिन B6, ठाइमिन, फोलेट, मैगनिशियम और कॉपर जैसे गुण पाये जाते हैं जो शुरीर को कई बिमारियों से बचाते हैं आए इन फाइदों को एक एक करके जानते हैं नमबर एक, इमिनिटी होगी मजबूत केसर वाला दूद, एंटी आक्सिडेंट गुणों से भरपूर होता है जो इमिनिटी को मजबूत बनाने में मदद करता है जिससे आप सर्दी जुखाम, बुखार जैसे वाइरल इनफेक्शन की चपेट में आने से बच सकते है अपनी इमिनिटी सिस्टम को मजबूत बनाने के लिए आप केसर वाला दूद जरूर पियें नमबर दो, अनिंद्रा में फाइदे मंद अनिंद्रा की समस्या होने पर केसर वाले दूद का सेवन फाइदे मंद होता है अगर आप रात को सोने से पहले केसर वाले दूद का सेवन करते है तो इससे आपको गहरी नीद आएगी और अनिंद्रा की शिकायत दूर होगी इसलिए जिन लोगों को नीद ना आने की समस्या है वो केसर वाले दूद का सेवन अवशे करे नमबर 3 हड्या होगी मजबूत केसर वाला दूद कैल्शियम से भरपूर होता है इसलिए अगर आप रोजाना एक गिलास केसर वाले दूद का सेवन करते है तो इससे हड्या मजबूत होती है और हड्यों से जूड़ी बिमारियों का खत्रा कम होता है श्रीर को मिलती है उर्जा श्रीर और सुस्ती महसूस होने पर अगर आप केसर वाले दूद का सेवन करते है तो यह आपके लिए फाइदे मंद होगा क्योंकि इसमें मौजबूत तत्व श्रीर को उर्जा परदान करने में मदद करते है इसलिए आप अपने श्रीर की कमजूरी और सुस्ती को दूर करने के लिए केसर वाले दूद का सेवन अवश्य करे स्किन के लिए फाइदे मंद केसर वाला दूद एंटी आक्सिडेंट गुरों से भरकूर होता है जो स्किन के लिए फाइदे मंद होता है केसर वाले दूद का सेवन करने से स्किन हेल्दी रहती है साथ ही स्किन पर गलो भी आता है आप अपनी स्किन को चमकाने के लिए केसर वाले दूद को दुरूर पियें गर्वती महिलाओं के लिए फाइदे मंद प्रेगनंसी के दौरान महिलाओं को केसर वाले दूद का सेवन करना चाहिए इससे बच्चे का रंग साफ होता है और बलड प्रेशर भी नॉर्मल होता है प्रेगनेट महिलाओं को प्रेगनेंसी के तीन महिने बाद ही इसका सेवन करना चाहिए आप ज्यादा केसर ना ले ज्यादा केसर लेने से बच्चे को नुकसान हो सकता है आप के ओल एक दूद के गिलास में केसर के दो से तीन रेशे ही ले सकते है तबी आपके लिए फाइदे मंद होगा पीरियर के दर्द में रहत दिलाएं पीरियर का पैन बरदाश्ट करना बहुत ही मुश्किल होता है पीरिड के दोरान पेट में दर्द होना बहुत ही आम बात है इस दर्द से निपने के लिए लड़कियों को दवाया लेनी पड़ती है क्यूंकि इसका दर्द ही बरदाश्क से बाहर होता है लेकिन आप दवा ना लेकर उसकी जगह पर किसर वाला दूद पिये तो इससे आपका दर्द कम हो जाएगा क्यूंकि इसमें मौजूद एंटी इंफलिमेंटरी क्वाल्टीज आपको पीरियड में होने वाले दर्द से छुटकारा तिलाने में मदद करेगी दिल की सेहत के लिए फाइदे मंद जो लोग नियमित रूप से केसर वाला दूद का सेवन करते है उनके श्रीर में हानीकारक कोलोस्टोल का स्तर कम होता है और रक्त द्वन्यों को दुरूरी पोशन मिलता है यहां हीर्दे रोग को ठीक करने में फाइदे मंद है केसर के अंदर एक ऐसा केमिकल होता है जो रक्त परवाव को बढ़ाता है साथ ही रक्त चाप को नियंतरित भी करता है पेट के लिए फाइदे मंद केसर वाले दूद के सेवन करने से पेट में गैस, पेट में दर्द, पेट की सूजन, ऐसीडिटी और पाचन संबन्दित समस्याएं दूर हो सकती है ऐसे में केसर का दूद या केसर की दूद से बनी चाए का आप नियंमित रूप से सुभ़ के समय सेवन करे ऐसा करने से आपका पाचन तत्र मुझबूत होगा, बकि आप रात को सोने से पहले एक गिलास गरम दूद में तीन से चार केसर के रेशे मिला कर इसका सेवन कर सकते है दोस्तो आज की इस वीडियो में मेरे द्वारा दी गई जानकारी, अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे, थैंक्स फॉर वाचिंग